So finally BMW GS 1250 की की हमारे पास आ चुकी है। Back to my YouTube channel. I hope you all are safe and healthy. खुशी तो आप देख ही रहे हो, एकदम चरम सीमा पे है। तो जिस बाइक को आज देखने जा रहे हैं वो है bmw GS 1250 और फोटो खिंचाने के लिए थोड़ा सा तो अच्छा बनना ही पड़ेगा। तो bmw का टी शर्ट भी मैंने पहने लिया है। तो चलते हैं फटाफट से, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट है और बस फटाफट से चलते हैं यार, टाइम वेस्ट नहीं करना अब तो।
अब इंतज़ार नहीं हो रहा यार भाई, it's BMW यार, BMW। I hi Jaguar F-Pace 20D। तो बस 200 मीटर्स में हमारी डेस्टिनेशन आ जाएगी जहाँ पे हमें जाना है बाइक का शूट करने के लिए। और यहाँ पे है बेनेली का शोरूम, जहाँ पे मैंने दो वीडियो शूट करी थी, जो एक थी Benelli 899 में जो कि Rajasthan में वन एंड ओनली थी उस टाइम पे, और दूसरी जो थी वो थी Benelli 600i। तो दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है और ऊपर I card में भी है, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हो।
तो let's get in और अंदर जाके बात करते हैं आपसे। सो फाइनली जिसका वेट था वो ओवर हो चुका है और यहाँ पे है bmw GS 1250। Let's have a look. BMW GS 1250, इसके बारे में जितना कहें उतना कम है। अगर आप सोचते हो टूरिंग करनी है, लॉन्ग राइड्स करनी है या एडवेंचर करना है और ऑफ रोड करना है, लद्दाख जाना है, कहीं भी जाना है, this is the bike. यही वो बाइक है जो आपको वहाँ तक पहुँचाएगी, यही वो बाइक है जिसमें आप कंफर्टेबली Ride कर सकते हो। ये बाइक दिखने में जितनी बड़ी ब्रॉड लगती है, मतलब वीडियोस में मुझे भी लग रहा था, मैंने भी अभी वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे रियल लाइफ में देखने में उतनी ही अच्छी और मतलब कहते हैं ना बल्कि है, बिल्कुल है। बट जितना मैंने सोचा था कि बहुत ज़्यादा ही कुछ हाइट होगी इसकी, सीट हाइट की बात कर रहा हूँ, 20 लीटर्स का टैंक है इसमें, और जो GSA है उसमें आता है 30 लीटर्स का टैंक। तो मतलब कि ये इतने में ही और कितना मान लो आप, इतना इतना और मान लो तो वो बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड हो जाती है। अगर आपकी एवरेज हाइट है मेरी तरह जो कि 5'8", 5'9", 5'7" तक भी है तो GS 1250 आप ले सकते हो, क्योंकि इसकी सीट हाइट है अराउंड रहती है 790 से लेके 850 तक आराम से रहती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स आते हैं। सीट भी आती है अलग तरीके की और सस्पेंशन है वो भी इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है, तो वो बहुत सारी चीज़ें कर देता है, नीचे भी कर सकता है और अगर आप टॉल हो तो टॉल भी हो जाती है। तो 790 से लेके 850 तक जाती है। और बात करें अगर इसमें अभी करंटली क्या एक्सेसरीज़ लगी हुई है, तो इसमें अभी कोई भी एक्सेसरीज़ नहीं लगी हुई है। ये स्टॉक बाइक है, ऑलमोस्ट स्टॉक बाइक है, क्योंकि जितने भी पार्ट्स हैं वो ओरिजिनली BMW के ही हैं और बाहर से मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि एग्जॉस्ट जो है वो स्टॉक है और इसमें जस्ट अभी अभी डिटेलिंग हुई है, तो बाइक की शाइन तो शानदार होनी ही है। देख सकते हो जो टैंक का कलर निखर के आ रहा है, आय हाय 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 क्या कहें। सबसे मेन चीज़ इसकी जो अच्छी लगती है मुझे वो है कीलेस। अब इसकी की भी लाएंगे और यहाँ पे आपको बताएंगे डिस्प्ले क्या है। बात करें इसके और GSA के इंजन की, तो दोनों में बिल्कुल भी कोई भी डिफरेंस नहीं है। दोनों का ही boxer engine आता है, same power same torque produce करता है। इसके व्हील्स जो है वो भी स्पोक व्हील्स हैं, जो कि ऑब्वियसली यार इतनी एडवेंचरस बाइक है तो स्पोक व्हील होना कंपलसरी है। और ब्रेम्बो के जिनकी ब्रेकिंग की तो क्या ही बात करें, एकदम लाजवाब, बेस्ट इन क्लास। इस वाली बाइक में मतलब BMW की GS और GSA में शाफ्ट का यूज़ करा जाता है, जो शाफ्ट ड्राइव है उसका यूज़ करा जाता है। इसमें कोई भी चेन नहीं है, आप देख सकते हो इधर उधर है ना। तो इसमें शाफ्ट का यूज़ किया जाता है जो कि मेंटेनेंस लेस है, बिल्कुल भी मेंटेनेंस नहीं चाहिए होता। बाइक सर्विस पे जाती है तब चेक कर लेते हैं, बट हाँ ऐसा कोई भी जितनी चेन की केयर करनी पड़ती है उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। सो फाइनली BMW GS 1250 की की हमारे पास आ चुकी है और ये कीलेस है, तो हमें सिर्फ कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ बाइक के पास की लेके आनी है और यहाँ पे प्रेस करना है एंड स्टार्ट हो गई है, मतलब कुछ भी ज़रूरत नहीं है। आय हाय, ओह my God, 6.5 inch का डिस्प्ले, TFT coloured और brightest display in its class. और इसमें अभी रोड मोड चालू है और मोड चेंज करते हैं यहाँ से, dynamic pro, enduro pro, rain. यहाँ से मोड्स चेंज होते हैं, देख सकते हो। ये मोड्स चेंज होने का, ये इग्निशन स्टार्ट और स्टॉप यहाँ पे स्विच है। और इससे कहते हैं सबसे मेन चीज़ जो है BMW की वंडर व्हील की, इससे आप सब कुछ सेलेक्ट कर सकते हो। अभी मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा इसकी क्योंकि मैं इतना छेड़ना नहीं चाहता हूँ उनके सेटिंग्स को जो भी उन्होंने कर रखी है। पर हाँ, यहाँ से ही ये इससे और इससे यहाँ पे जो है इससे आप पूरा डिस्प्ले कर सकते हो कंट्रोल, आपको जैसे चाहिए वैसे। अब टाइम है इस बीस्ट को स्टार्ट करने का, तो करते हैं की और तो ये था इसका एग्जॉस्ट नोट। कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। ज़्यादा रेव नहीं करा मैंने क्योंकि अभी कोल्ड स्टार्ट है और सुबह सुबह कर रहा हूँ, तो एकदम रॉ साउंड जो होता है गाड़ी का स्टार्ट होते हुए वो आया है, तो बताना मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में। अभी मैं इतना एक्साइटेड हूँ और इतना अच्छा फील कर रहा हूँ कि मतलब वर्ड्स नहीं है यार इस ब्यूटी के लिए यार। क्या मतलब क्या चीज़ है यार ये, this is love when true love यार, जोरदार। और इससे भी बड़ा वेरिएंट जो आता है GSA 1250, वो तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़ा है।
So this is the first time मैं इस गाड़ी पे बैठ रहा हूँ, अच्छा फील हो रहा है, बहुत ही एक्साइटेड हूँ अभी। तो देखते हैं मेरे पैर नीचे पहुँचते हैं नहीं पहुँचते। मैं 5'8 का हूँ ऑलमोस्ट, तो देखते हैं। ओके देखो भाई, ये गाड़ी बनी है लंबे लोगों के लिए, ऊंचे लोगों के लिए, तो उस हिसाब से ये। हाँ, अगर एक साइड का बात बताऊँ, एक साइड में पूरी अपने फीट नीचे टच कर सकता हूँ, हील देख सकते हो भैया, बताओ ज़रा, ये देखो आराम से मेरा हील नीचे टच हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं, पोस्चर एकदम अपराइट टूरिंग वाला मस्त बाहुबली वाली फीलिंग आ रही है, बाहुबली का जो रथ होता है वैसी वाली फीलिंग आ रही है। और भैया इधर से भी बना दो, अगर मैं एक पैर पूरा नीचे रखता हूँ तो एक पैर कहाँ तक आएगा भैया, प्लीज़ इधर आ जाओ, इधर एक पैर अगर पूरा नीचे है तो दूसरा पैर कहाँ होगा ये भी देख लो आप, मैंने ऊपर रख रखा है और कितना आ रहा है, ठीक है। कुछ नहीं कर सकते इसका क्योंकि गाड़ी वैसे भी ऊंची रहेगी और चलाने के लिए तो गाड़ी बनी ही है।
अभी जब मैं इससे उतरा और जब चढ़ा था तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी, मेरा पैर यहाँ पे टच हुआ था इस जगह पे, और देख सकते हो जब मैं उतर रहा था तब यहाँ पे लगा था और चढ़ते टाइम भी लगा था। तो इस चीज़ का ध्यान आप रखना कि अभी प्रैक्टिस नहीं है ऑब्वियसली यार, है ना, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना थोड़ा। सो फाइनली BMW GSA 1250R HP edition का रिव्यू यहीं ख़त्म होता है। छोटा सा मोटा सा एक्सपीरियंस था, मुझे पता नहीं कितनी देर का बना है क्योंकि मैं बहुत ही बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था। तो अगर आप सोचते हो टूरिंग कैटेगरी में अगर आपको कोई बाइक चाहिए, long ride के लिए बाइक चाहिए, एडवेंचर के लिए बाइक चाहिए, तो this is the bike you should go with.
मुझे एक फील लेनी थी बाइक कैसी दिखती है और मतलब रियल लाइफ में आंखों से, और मेरे पैर कितने पहुंचते हैं, अभी सीट हाइट कितने पे एडजस्टेड है, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कहाँ पे है। बट हाँ, जो भी फील थी बहुत ही अच्छी थी, बहुत ही बढ़िया थी। तो thank you जो ओनर है उनको, और thank you कवि भैया मुझे एक अपॉर्चुनिटी देने के लिए। सो मैं घर पे आ चुका हूँ और Ride नहीं करने का एक रीज़न ये था कि क्योंकि वहाँ पे ओनर नहीं थे, ओनर के सामने ही Ride करते, ओनर से डायरेक्टली पूछ के, मैं पूछ के डायरेक्टली बात करता, उनसे पूछता Ride के लिए तो ज़्यादा बेटर होता है इंस्टेड ऑफ भैया के थ्रू बात करना। तो वो मैंने नहीं किया। इन फ्यूचर होगा तो बिल्कुल Ride करेंगे। और मैं कह रहा हूँ ना, स्पीचलेस, इतनी सारी चीज़ें लिखी थी बट मैं कुछ भी ज़्यादा बोल नहीं पाया क्योंकि बाइक को देखने का और मतलब निहारने का मौका मिल रहा था ना, तो मतलब अंदर दिल में बिठा लिए बाइक को। और ये शर्ट भी वैसे ही पहना था, तो फोटोज़ भी बहुत ही प्यारे आए हैं। सब्सक्राइब कर लो फटाफट से, Instagram पे फॉलो कर लो, बहुत ही अच्छी अच्छी बाइक्स आएगी, रील्स आएगी, फोटोज़ आएंगी और मज़ा आएगा। और Ride भी होगी, हाँ Ride भी होगी, मज़ा आएगा, है ना। तो अब जो भी बाइक होगी, जो भी होगा, ज़्यादातर कोशिश करेंगे Ride करके बताएं, क्योंकि Ride का जो एक्सपीरियंस है उससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। तो इस ब्लॉग के लिए इतना ही। होप करता हूँ आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then stay safe, stay healthy. खम्मा गणी।